जहां एक ओर भोजपुरी स्टार्स का राजनीति में कदम रखने का और भाजपा में शामिल होने का सिलसिला जारी है, तो वहीं दूसरी ओर पूर्व सांसद और बिहार की पूर्व मंत्री रेणु कुमारी कुशवाहा के साथ मधेपुर लोकसभा क्षेत्र से 2014 में भाजपा प्रत्याशी रहे विजय कुमार सिंह ने बीते शुक्रवार को भाजपा से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने भाजपा पर कुशवाहा समाज और अल्पसंख्यकों की अनदेखी करने का आरोप लगाया है। पटना में बीते दिन यानी कि 5 अप्रैल को रेणु कुशवाहा ने एक संवाददाता सम्मेलन किया, जिसमें उन्होंने भाजपा छोड़ने की घोषणा करते हुए कहा कि भाजपा में वो अपमानित महसूस कर रही थी। इस दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व पर निशाना साधा है। टिकट बंटवारे से नाराज रेणु कुमारी ने कहा कि भाजपा में समर्पित कार्यकर्ताओं के साथ यूज एंड थ्रो का व्यवहार किया जाता है। भाजपा के शीर्ष नेतृत्व को अपने नेता और कार्यकर्ताओं से मिलने का समय तक नहीं है। पार्टी में आंतरिक लोकतंत्र खत्म हो चुका है। इस संवाददाता सम्मेलन में रेणु कुमारी कुशवाहा के साथ मधेपुर लोकसभा क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी रहे विजय कुमार सिंह, भाजपा के वरीय नेता सह पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष नरेंद्र सिंह कुशवाहा, भाजपा नेता उत्तम कुमार मेहता और पूर्व विधायक पूनम देवी भी मौजूद रही। खैर, लोकसभा चुनाव के दौरान ऐसा होना बीजेपी के लिए झटका है और बिहार में भाजपा के लिए मुसीबत भी खड़ी कर सकता है। नेक्स्ट 9 भोजपुरिया से नेहा की रिपोर्ट।